मेरे दोस्तों, यह वही तीन इक्का तंबाकू है जो आपके शरीर को पूरी तरह से ध्वस्त कर सकती है। मेरे दोस्तों, ये तीन इक्का तंबाकू को आप पलटेंगे तो पीछे में आप कैंसर ही कैंसर पाएंगे। ये तीन इक्का वाले भी पीछे में चिपका दिया रहता है, तंबाकू से कैंसर होता है। इसीलिए मेरे दोस्तों, इसको आज ही बंद करें खाना, वरना यह आपको कैंसर में डुबो सकता है, क्योंकि यह खैनी वाले भी लिख दिए रहते हैं और वह पहले से ही चेतावनी दे दिए रहते हैं कि तंबाकू खाना जानलेवा हो सकता है। मेरे दोस्तों, मेरे बहनों, आप मैं आता हूँ राजश्री प्रीमियर राजश्री पान मसाला। देखिए, ये इसका रेपर को देखिए, इसका रेपर तो दिखने में सुंदर है, परंतु आप इसके पीछे में जाएंगे तो कुछ नहीं पाएंगे, वरना इसको लिखना चाहिए कि राजश्री खाने से कैंसर हो सकता है, क्योंकि इसमें कई प्रकार के जहरीले केमिकल मिले हुए रहते हैं जो नशा को और ज़्यादा बढ़ावा दे सके। मेरे दोस्तों, ऐसे ऐसे पान मसालाओं को आप खाने से बचें, क्योंकि यह आप लोगों को हमेशा कैंसर ही देगा, कैंसर ही देगा और कुछ नहीं देगा। मेरा अगला वीडियो मैं गुड़ाखुल के ऊपर बनाया था, जो आज बहुत ही ज़्यादा प्रचलित है, जो हर जगह मेरा सपोर्ट करने में तुले हैं। इसीलिए मैं आज सोचा कि आज पान मसाला और उस तंबाकू के बारे में बनाया जाए जो आप लोगों के स्वास्थ्य में गिरावट ला रही है, आप लोगों के मुंह को ख़राब कर रही है। और चलते हैं अब ब्लैक लेबल आज ही छोड़े, प्रीमियम chewing tobacco. देखिए दोस्तों, ये कैंसर, यह कैंसर इतना भयावह है कि आपके चेहरे को, आपकी चेहरे के चमड़ी को पल भर में खराब कर सकती है। मेरे दोस्तों, ब्लैक लेबल इसमें पहले ही दे दिया है, सख्त मनाही किया है कि तंबाकू खाना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, तंबाकू से मौत हो सकती है। देखिए ये कैंसर कैसे इसके चेहरे को गलाने में मदद कर रही है मेरे दोस्तों। ये कंपनी का वही उद्देश्य है कि जिसका मन चले वो खाए और जिसका मन चले वो ना खाए, क्योंकि इसमें इन लोगों की जिम्मेदारी नहीं रहती है, ये सब आपके ऊपर है। मेरे दोस्तों, ऐसे ऐसे तंबाकू को स्कूल के पास बेचना गैर कानूनी है, क्योंकि बच्चे लोग इन सभी को खाने में हिचकते नहीं मेरे दोस्तों। इसीलिए ऐसे हानिकारक चीज़ों को स्कूल के सामने ना बेचे, वरना बच्चे में यह कैंसर बहुत ही तेज़ी से फैलती है। और जो विज्ञापन बनाने वाले हैं, जो बनाते हैं, उन लोगों से मेरा सख्त रिक्वेस्ट है कि आप लोग विज्ञापन बनाते हो और आपके द्वारा बहुत जने आपके विज्ञापन को देखकर इस गुटखा खैनी को खाते हैं, तो इन लोगों के इलाज की जिम्मेदारी आप ही लोगों का है, आप ही लोगों का है इन लोगों का इलाज करना, क्योंकि आप तो बड़े प्यार से इन लोगों को खिलाने में खिलाने में मदद करते हैं विज्ञापन के ज़रिए। तो आप लोगों का जिम्मेदारी है कि आप लोगों का जिम्मेदारी है जितने भी कैंसर पेशेंट है जो खैनी गुटखा से हुए हैं, उसका इलाज करने की जिम्मेदारी आप ही की होगी, वरना यह आप लोगों के ऊपर कई प्रकार के केस भी आ सकती है, क्योंकि रेपर वाले तो पहले ही चेतावनी दे दिए रहते हैं रेपर में।
परंतु आप लोग अपने विज्ञापन के माध्यम से इस चीज़ की, इस चीज़ की या यानी कि गुड़ाखू और खैनी खाना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, ये सब चीज़ को विज्ञापन में नहीं दिखाते। मेरे दोस्तों, मैं आप लोगों को और दूसरा चीज़ में ले जाता हूँ। ये है बंगाली बीड़ी। ये बंगाली बीड़ी है जो बंगाल से बनती है। देखिए, ये भी वार्निंग लिखाया है, Tobacco causes mouth cancer, warning, warning दिया है। देखिए, ये देखिए कैंसर कैसे इसके मुंह को सड़ा रही है, गला रही है मेरे दोस्तों। देखिए मेरे दोस्तों, ये कैसे मुंह को सड़ा रही है, गला रही है। दोस्तों, इन सभी चीज़ों को, इन सभी चीज़ों को स्कूल के सामने ना बेचे, ना बेचे मेरे दोस्तों, वरना यह बाल बच्चों के लिए इतना खतरा पैदा ला सकती है कि समझो बच्चा कैंसर से पूरी तरह से ग्रसित हो जाए। <clears throat> मेरे दोस्तों, मैं आप लोगों को बार-बार, करोड़ों बार, लाखों बार बोलता हूँ कि ये सब चीज़ से ही दूर रहे, क्योंकि यह चीज़ हमारे शरीर को पूरी तरह से ख़त्म कर सकती है। मेरे दोस्तों, मेरा वह वीडियो आप एक लाख से भी ज़्यादा व्यू की ओर अग्रसर होती जा रही है और लाइक भी बहुत मिलती जा रही है। मेरे दोस्तों, मेरे दोस्तों देखिए, इस वीडियो को भी मेरा इतना शेयर, इतना शेयर करिए कि ये हमेशा सभी लोगों के दिलो दिमाग, सभी लोगों के मोबाइल, सभी लोगों के टीवी में आ जाए मेरे दोस्तों। और आप लोग मेरे इस पहलू को आगे देखना और जारी रखना चाहते हैं मेरे दोस्तों, और मैं आप लोगों के मदद आऊं तो मेरा जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा जो है कुछ कुछ मैं आप लोगों को इसमें मैसेज किया हूँ, उसको फॉलो करिएगा। और मेरे इस वीडियो को, मेरे इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ज़रूर नहीं भूलिएगा, क्योंकि मैं आप लोगों के सामने ऐसी ही वीडियो को डालता रहूँगा, ऐसी ही वीडियो को डालता रहूँगा जो आप लोगों को जागरूक कर सके, आपके आने वाले समय को जागरूक कर सके, आपके आने वाले पीढ़ी को यह वीडियो जागरूक कर सके। मेरे दोस्तों, यह यह मेरा वीडियो सभी टीवी, सभी चैनलों में आना चाहिए, क्योंकि यह तो लिख दिया गया है, वार्निंग Tobacco माउथ कैंसर। देखिए, Tobacco केसेस माउथ कैंसर। इसीलिए मेरे दोस्तों, इसीलिए ये सब चीज़ को आप लोग बंद करें, बंद करें, बंद करें। देखिए इस बिच्छू को, देखिए इस Tobacco को कैसे कैसे काटने के लिए उतारू है। इसीलिए मेरे दोस्तों, इसीलिए मेरे दोस्तों, ये सब चीज़ को, ये सब चीज़ को अपने से अलग करे, अलग करे, अलग करे। धन्यवाद मेरे दोस्तों, आप लोगों के सामने मैं सामने इस चीज़ को प्रस्तुत किया। इसको लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलिएगा।